आईपियल 23rd की सुरुवात होने वाली है इस आईपियल सीजन में एक खिलाडी ऐसा है जिसे उसकी टीम, कोच और फैंस के साथ-साथ दुनिय अभर की क्रिकेट फैंस मिस करने वाले हैं इस खिलाडी का नाम रिशाप पंथ है रिशाप पंथ एक कार सीजन में गंभी रूप से चोटिल हो गए थे जिस वज़े से पंथ पिछले कई महीनों से क्रिकेट नहीं खेल पा रहे हैं और अब आईपियल के पूरे सीजन से भी बाहर हो चुके हैं आईपियल में रिशाप पंथ दिल्ली कैप्टिल्स के कप्तान है और टीम के एक महत पूर्ण खिलाडी है इस बार दिल्ली कैप्टिल्स की पूरी टीम रिशाप पंथ को मिस कर रही है खास दोर पर दिल्ली कैप्टिल्स के कोच रिखी पॉंटिंग अपने कप्तान पंथ क सबसे ज़्यादा याद कर रहे हैं उनका मानना है कि कोई भी पंथ की कमी पूरी नहीं कर पाएगा रिकी पॉर्टिंग ने कहा कि रिशब पंथ हमारी टीम की दिल और आत्मा है रिकी पॉर्टिंग ने मीडिया को संभावित करते हुए कहा कि मैं चाहता हूं कि वह अगर मैच ना खेल पाएं तो कम से कम डगाउट में हमारे साथ मौजूद रहें और अगर यह भी संभाव ना हो तो अभी हम उन्हें हर संभाव तरीके से टीम का हिस्सा बना चाहेंगे हम उनका जर्सी नंबर अपनी शेर्ट या टोपी पर मेंशन कर सकते हैं मिडिया रिपोर्ट्स क को माना कि चाहे कोई भी टीम में सामिल हो लेकिन कोई भी रिशपपन की जगें नहीं ले सकता है उन्होंने कहा कि सर्फ राज खान और यस दूल जैसे खिलाडियों को मिडिल ओर में खेलने का मौका मिल सकता है हमारे पास रूम मिल पॉविल और अक्षर की बन्लेबाजी मे भी काफी सुधार आया है इसलिए हम रिशपपन की जगें एक कवर डूरने की कोशिस करेंगे